मैं ज्र इंद्रप्रम में आपको एक प्राइम लोकेशन पर एक 200 मीटर का फ्लैट दिखा रहा हूं जो की 200 मेतर का है और स्पेसियस है अभी जो मैं आपको ड्राइंग रूम दिखा रहा हूं यहां पर काफी बड़ा में काफी बड़ा है यह इसका फाल से लिंग के डिजाइन अपर का यह में रोड की प्रपरटी है और इसको देखने का प्रांद कर सकते हैं इंद्रपुरम अपने में एक प्राइम लोकेशन है इसके अंदर ज्ञान खंड अबै खंड सक्ति खंड यह तोड़ा सा पुर्राना फ्लैट यहां पर नए फ्लैट्स भी है बट नए फ्लैट्स की जो कॉस्टिंग आती है वो काफी है कि अभी सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं यह एरिया कि इसी एरिया से स्टाडिंग कर लेता हूं यहां पर यह सामने कॉमन ट्वालेट है जो कि एक रूम की तरी है काफी बड़ा यह दोर लगा हुआ है और आप ट्वालेट का साइज देख रहे हैं यह टू साइड ओ ओए हमें आपको फ्रेंट रूम के अंदर लेकी चल रहें है यह इसका रूम है यह पर का फाल से लिंगा डिसाइन है कि प्रंट कर जो रूम है काफी बड़ा है इसके साथ में विंडो है जो कि में रूट की तरफ विंडो उपन होती है यह साथ में अन्मीरा लगी हुई है और यह विंडो है और इसी के साथ मैं मैं आपको दिखा रहा हूं कि है ये कि सिटोर या ड्रेसिंग रूम वोल सकते हैं इसको एक सप्रेटैंग क्यों से नह sequ alla 這स्धthish वाफ करों तो अलँकानी काफी बड़ी और यह बिल्कुल मइन रोड पर ही वणम ही प्रहट दिख लेंग है influence क्यात है यह टूसाइड ओपन प्रपरट्टी आप इसको देखने का प्रांद कर सकते हैं क्योंकि में रोड की प्रपरटी है इसको आप कमर्शल भी यूज कर सकते हैं इस धाया पर इसी डॉयंग रूम के साथ से यह सब्सक्राहिए इस्टार्ट है अब में second bedroom के अंदर जा रहा हूं second bedroom का space बहुत बड़ा है और इसके साथ में जो common toilet है वो उसके साथ में attached है इसके साथ में भी window लगी हुए यहां पर plus point यह है कि आपको सभी room के साथ में window मिलती है अब मैं आपको आगे की तरफ लेके चल रहा हूं कि यहां पर यह separate जो एंट्री दी हुई है यह एक द्रैंग रूम के साथ में बड़ा space है यह अनरा का वर्क और और यह सामने यानि कि इसको डाइनिंग रूम बोल सकते हैं यह सामने kitchen है यह आपकी U-shape में केच्छन है और इसका वेंडिलेशन भी रोड की तरफ ही है यानि कि सैकिंग तरफ जो पादिशन बना हुआ है जो काफी बड़ी सडक है यह टू साइट उपन प्रॉपरटी है अब मैं आपको थर्ड बैडरूम दिखा रहो जो दो रूम है वो पीछे की कि स्पयस भी है अव इसका मैं आपको दिखा देरहूं इसका बाथरूम काफी बड़ा है रों की तरह की बात्रूम बनावख है यह इसका वैंडिलेशन रों देख रहे हैं कि एक स्थोते फ्लैट में इतना बड़ा बड़ा भाथ ले मिलता है इसका वेंडिलेशन भी प्रापर है कि विंडू साथ में है यहां से भार पीछे की तरफ जो वाशेंग एरिया इसको वाशेंग अरी बोल सकते हैं काफी बड़ा इस्पेस भी आ वाए है इसका हमें आपको चौथा वेडरूम भी आजाता है इसके साथ में भी कफी बड़ी ट्वालेट है झाल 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 झाल